My name is Ankur and I welcome to all on your channel R to M. आज के इस छोटे से वीडियो में मैं आपको केवल दो ट्रिक दूंगा, एक ट्रिक rac की, एक ट्रिक SOM की, जहां पर एस्पिरेंट को मैक्सिमम कन्फ्यूजन होता है और वो गलती कर देते हैं। तो सबसे पहला ट्रिक हम लोग देखते हैं, trick to learn highest lowest freezing point and boiling point. rac के अंदर बहुत सारे एमसीक्यूज आते हैं जहाँ पे आपको क्वेश्चन में चूज करना पड़ता है ऑप्शन में कि किसका, किस रेफ्रिजरेंट का हाईएस्ट freezing point है, boiling point है, लोवेस्ट freezing point है, boiling point. उसका ट्रिक देखिए क्या है। सबसे पहले लेफ्ट कॉलम में लिखिए आप लोग हाईएस्ट हाईएस्ट लेफ्ट कॉलम में, राइट कॉलम में लिखिए लोवेस्ट लोवेस्ट, ये हो गया। उसके बाद फिर आप क्या करिए, फर्स्ट रो में, फर्स्ट रो में लिखिए freezing point freezing point, second row में लिखिए boiling point boiling point, and last में इस टेबल को कंप्लीट कर दीजिए। तो highest highest left column, lowest lowest right column, first row में freezing point freezing point, second row में boiling point boiling point. Cross multiplication में लिख दीजिए सी ओ टू और इधर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन लिख दीजिए इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू। मतलब इसका मतलब ये हो गया कि highest freezing point C O two, lowest freezing point R twenty two, highest boiling point R eleven and lowest boiling point C O two. तो ट्रिक इसका यही है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में लिखिए सी ओ टू एंड इधर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, तो ये ट्रिक हो गया। सी ओ टू ऐसे याद कर लीजिए और इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, ग्यारह दूनी बाईस ऐसे याद कर लीजिए। तो एक ट्रिक ये rac की है। फिर एक ट्रिक और देखते हैं, ये ट्रिक SOM की है। SOM के क्वेश्चन में आप लोगों ने बहुत बार देखा होगा कि क्वेश्चन में आपको composite बार दिया रहता है। composite बार का मतलब होता है बार्स इन पैरेलल, और क्वेश्चन में टेम्परेचर राइज किया जाएगा या टेम्परेचर ड्रॉप किया जाएगा। तो क्वेश्चन में पूछते हैं कि किस बार में किस टाइप का thermal stress डेवलप होगा, किसमें tensile किसमें compressive. तो हम लोग बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं और most of the question temperature rise का आता है। तो देखिए उसका ट्रिक क्या है। composite बार का मतलब होता है बार्स इन पैरेलल। क्वेश्चन बोला टेम्परेचर राइज कर रहे हैं, हम टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं, तो यह, ये ध्यान रखिए टेम्परेचर अगर आप राइज करेंगे तो जिसका अल्फा जितना ज़्यादा होगा, अल्फा ज़्यादा का मतलब होता है, अल्फा को हम लोग बोलते हैं कोफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन, जिसका अल्फा जितना ज़्यादा उसके अंदर compressive स्ट्रेस उतना ज़्यादा आएगा। तो अगर आप composite बार में दो मटेरियल दिया गया, स्टील दिया, कॉपर दिया, ब्रास दिया, एल्युमिनियम दिया, टेम्परेचर राइज कर रहे हैं, तो आप कैसे पहचानेंगे किसमें compressive स्ट्रेस ज़्यादा आएगा? जब तक कि आपको अल्फा का ऑर्डर नहीं याद होगा। तो उसका ऑर्डर का ट्रिक क्या याद करने का, देखिए ऑर्डर ये होता है, सबसे कम अल्फा होता है diamond, उससे ज़्यादा invar, फिर स्टील, फिर कॉपर, फिर ब्रास, फिर एल्युमिनियम। ये है increasing order of coefficient of thermal expansion. Diamond का सबसे लीस्ट होता है, बट diamond चूँकि कॉस्टली बहुत है, प्रैक्टिकली हम लोग यूज नहीं करते हैं, प्रैक्टिकली हम लोग यूज़ करते हैं invar. invar का होता है वन पॉइंट टू इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स पर डिग्री सेल्सियस, और diamond का होता है वन इंटू टेन की power minus six पर degree Celsius. Coefficient of thermal expansion बताता है कि one degree Celsius temperature rise करने पे कितना डिफॉर्मेशन हो रहा है किसी भी कंपोनेंट के अंदर। तो diamond में सबसे लीस्ट होता है, invar में थोड़ा ज़्यादा, और सबसे हाईएस्ट एल्युमिनियम में।
अब एग्जाम में क्वेश्चन इस ऑर्डर को कैसे याद करेंगे? इस ऑर्डर को मैंने अरेंज किया है increasing order of coefficient of thermal expansion. तो इसका ट्रिक है डिस्क बॉल। ट्रिक क्या है? डिस्क बॉल। इसका ट्रिक है डिस्क बॉल। डी से diamond, आई से invar, एस से स्टील, सी से कॉपर, बी से ब्रास, ए एल से एल्युमिनियम। तो ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में है। तो इस इंक्रीजिंग ऑर्डर को याद कर लीजिए, ट्रिक है डिस्क बॉल। ठीक है, diamond, invar, steel, copper, brass, aluminium. Diamond, invar, steel, copper, brass, aluminium. अब अगर क्वेश्चन में मान लीजिए आपको देते आए कि दो composite बार हैं, एक है ब्रास, एक है एल्युमिनियम। composite बार का मतलब बार्स इन बार, एक बार के अंदर दूसरा बार है या एक ट्यूब के अंदर दूसरा ट्यूब है। मान लीजिए एक ब्रास की ट्यूब है, उसके अंदर आपने इंसर्ट कर दिया एल्युमिनियम की ट्यूब, ये composite बार हो गया, टेम्परेचर राइज किया गया, तो किसमें compressive स्ट्रेस आएगा, ब्रास में कि एल्युमिनियम में? तो मैंने बताया composite बार टेम्परेचर राइज कर रहे हैं तो जिसका अल्फा ज़्यादा उसमें आएगा compressive स्ट्रेस। और ब्रास एंड एल्युमिनियम में किसका अल्फा ज़्यादा है, ट्रिक आएगा disc ball, diamond, invar, steel, copper, brass, aluminium. Aluminium का अल्फा ज़्यादा, एल्युमिनियम के अंदर compressive स्ट्रेस। तो ऐसे आप tensile compressive बता सकते हैं। तो मैंने मैंने आपको ऑर्डर बताया है, जिसका अल्फा ज़्यादा उसके अंदर compressive स्ट्रेस आता है। सिमिलरली अगर आप टेम्परेचर राइज करने पे ये हो रहा है, अगर मैं आपसे बोलूँ कि टेम्परेचर ड्रॉप करने पे क्या होगा, तो आप बोल सकते हैं टेम्परेचर ड्रॉप जब करेंगे तो जिसका अल्फ़ा जितना ज़्यादा उसके अंदर tensile आएगा। अगर आप टेम्परेचर ड्रॉप कर रहे हैं तो जिसका अल्फ़ा ज़्यादा उसमें tensile आएगा। तो आप एक ही याद करिए, दूसरा अपने आप निकल जाएगा। आप खाली बस याद करिए, अगर टेम्परेचर राइज कर रहे हैं, 80 से 90% क्वेश्चन राइज का ही आता है। टेम्परेचर राइज कर रहे हैं तो जिसका अल्फ़ा ज़्यादा उसके अंदर हमेशा compressive स्ट्रेस आएगा। बट अगर कभी क्वेश्चन में टेम्परेचर ड्रॉप का दे दिया तो टेम्परेचर ड्रॉप कर रहे हैं तो जिसका अल्फ़ा ज़्यादा उसके अंदर tensile स्ट्रेस आएगा। बट वो ड्रॉप वाला बहुत कम आता है, most of the question rise के आते हैं। तो एक ट्रिक rac का हो गया, एक ट्रिक इसका हो गया। rac का highest highest lowest lowest, first row में freezing point, सेकंड रो में boiling point, C O two cross multiplication, eleven to the twenty two. और यहाँ पे ट्रिक है composite बार में कैसे पहचानेंगे compressive आएगा कि tensile आएगा, ट्रिक है disc ball, diamond, invar, steel, copper, brass, aluminium. तो टेम्परेचर अगर आप composite बार की बात करेंगे जिसका अल्फा ज़्यादा टेम्परेचर राइज कर रहे हैं उसमें compressive स्ट्रेस आएगा। अगर आपको ऐसे ही और ज़्यादा अच्छे कंटेंट चाहिए चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Till then take care, good bye.